हेड दोस्तों विल्कम बैक टू दो चटपट तोई टीवी मेरा ना मेरा आयान आज की वीडियो में मैं एक सोनी पीएसपी 3000 की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने वाला हूँ क्योंके आर सोनी पीएसपी जो है न्यू मिलना बहुत ही रेर चीशा है क्योंकी सोनी पीएसपी जो है 2010 की आसबास जो है कमपनी ने बंद कर दिया तो आर मैंने कहीं से पागर करके एक सोनी पीएसपी रिफफर भिषड़ खरीदा है यानि कि यह already use किया हुआ है तो अभी देखते हैं इसको unbox करके अपनी को यह जो sony PSP है किस सरा की quality में मिला फटाफट से चलो इसको अपन यहां से open करते हैं इसको जो ही नगा इस मैंने बहुत ही कम prize में खरीदा है अगर आप भी चाहे तो खरीद सकते हो लिंक मैंने नीचे description में दिया हुआ है तो एक बार यार confirm कर लेते हैं देखते हैं इसकी quality कैसी है फिर मैं आपको बताऊंगा कि वहां से जाकर आपको यह खरीदना चाहिए कि नहीं तो भाई यह आगए कुछ चीज़ें सारी चीज़ें देख रहे हो open मिली है इसके अंदर हमें क्योंकि यह already use किया हुआ है तो फटाफट से सारी चीज़ें निकाल लेते हैं फिर देखते हैं इसकी quality कैसी है तो यहाँ पर हमको मिला है एक cable लगता है यह इसका charging cable है अच्छा तो देख रहे हो यह एक adapter है हमारे Sony PSP को charge करने के लिए तो यह दो ही चीज़ें मिली हम लोगों को जैसे कि आप देख रहे हो तो यह है हमारा PSP भाई साब कहीं से भी पुराना लग नहीं रहा है तो रहुल इसकी जो quality है ठीक ठाक है कहीं से भी कोई भी scratch वगेरा नजर नहीं आ रहा है बस यहाँ पर जो है थोड़े से minor से scratches है बाकी बेलकुल एक नया PSP जैसा ही दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँगा यह जो PSP है इसके साथ मुझे 25 free games भी मिले है बाकी buttons की quality वगेरा एकदम perfect नजर आ रही है तो भी यहाँ पर इसका joystick यहाँ पर है इसके action buttons यहाँ पर है deep pad और यहाँ पर सारे buttons जो है सही है यहाँ पर लिखा है PSP बलकर volume यहाँ से आप down कर सकते हो बाकी triggers वगेरा है और ports वगेरा भी देख लेते हैं 1200 mAh की battery दी हुई है इन लोगोंने और यहाँ पर देखो गई इसके अंदर जो है आप इसकी CDs वगेरा भी डाल सकते हो तो यह 2 in 1 है इसके अंदर जो है आप memory card भी डाल सकते हो या फिर अपके पास इसकी CD वगेरा है तो वो भी इसके अंदर डाल कर गेम्स वगेरा खेल सकते हो तो भी इसका memory card का slot देख लेते हैं शायद यहाँ पर है तो memory card भी देख लेते हैं कितने GB का memory card जो है हम लोगों को इन होने दिया है तो भी PSP की जितनी भी famous games है सारी की सारी games जो है इन लोगोंने हमें इस memory card के अंदर ही load करके दी हुई है तो दोस्तों यह जो memory card है 16GB SanDisk का memory card दिया है हम लगने चलो वापस से इसको अंदर डाल देते हैं अपन तो भी नीचे की तरफ में आपको बता हूँ तो यहाँ पर हम लोग earphones वगेरा भी लगा सकते हैं और यहाँ पर एक TV output का option भी हमें देखने को मिलता है तो यार वो जो cable है मेरे पास है नहीं यहाँ से आप जो है connect करके आपके TV में भी games वगेरा खेल सकते हो और यहाँ से इसको चार्ज कर सकते हो तो चलो फटावट से इसको जो है नगाइस अपने on कर लेते हैं भी तो भई अपना जो PSP है on हो चुका है तो PSP को जो है मैंने पूरी तरीके से इसमें जो भी settings वगेरा करनी थी सारी settings वगेरा कर दी है यहाँ से इसके अंदर music वगेरा भी आप सुन सकते हो memory card में music वगेरा लोट करनी के बाद वीडियो वगेरा भी देख सकते हो अपने को कितनी games मिले हैं memory stick के अंदर तो यहाँ से इसको ok कर लेते हैं तो ओ भाई Benton Smackdown Tekken तो यह कौन सी game है मैं को कुछ समझ नहीं है यार और यहाँ पर शाय स्पाइडर मैन है यार ओ भाई गजब Sonic Rivals 2 तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहो और भी दुनिया भर की सारी की सारी जितनी भी famous games है PSP की वो सारी games जो है इन लोगों ने मिरको यहाँ पर लोड करके दिया ओ माई गॉड Grand Theft Auto भी मिलिया में तो भाई यह वाई City गेम है तो इसको मैं आपको खेल के भी बताने वाला हूँगा इस वीडियो लाश्ट तक जरूर से देखते रहना तो भाई वाल्यूम वगेरा भी काफी मस्त लग रही है इसके अंदर देख रहे हो फुल वाल्यूम पर अभी है तो यहाँ से वाल्यूम थोड़ा सा अपन इसकी कम कर देते हैं तो God of War भी दिया है इन लोगों ने मिरको और यह कोशी गेम है यार Flat Out Dragon Ball Z तो भी टोटल जोईन लोगों ने मेरको 25 गेम्स इसके अंदर लोड करके दिया है तो चलो दोस्तों पहले हम लोग Benten खेल के देखते हैं यार तो भाई अभी तक जो है हमारा PSP बिलकुल सही से चल रहा है यार कहीं पर भी कुछ में lag वगेरा मेरको देखने को नहीं मिला है तो भाई इसके जो buttons वगेरा हैं काफी जादा responsive है तो buttons की quality भी अच्छी है गाई इसकी कि अच्छी है तो भाई Benten गेम जो है काफी मस तरीके से चल रही है तो चलो भी अपन कोई दूसरी गेम खेल के देखते हैं तो अभी हम लोग main गेम खेलने वाले हैं वह है God of War तो भाई इसके अंदर जो graphics होती है काफी जादा banker किसम की होती है तो यहाँ पर जो है इसकी पूरी टेस्टिंग भी हो जाएगी देखते हैं अपना PSP किस तरह से काम करता है यहाँ पर सही है यार अपना PSP जो है काफी perfect तरीके से work कर रहा है तो भाई इसका जो price है 3500 रुपीस है वाई वाई सीटी भी जो है बिलकुल सही से work कर रही है इसके अंदर कर रहाँ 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 तो यहां पर मैं खिलने वाला हूँ टेकेन गेम जुटे वाइस सीट तो काफी मुस तरीके से वक कर रही थी तो यहां हम टो या खो यहां हम तरीके से वक कर रहीं खो कर रहीं तूब एक बार सबसे ज़्यादा फेमस गेम PSP में स्माइक डाउन होती है तो इसको भी खेल लेते हैं यार ओ भाई जान सीना जो है इसको धोय जा रहा है यार तो भाई मेरको जो है काफी सही वाला PSP मिला यार मैंने बिलकुल भे एक्सपेक नहीं गया था कि इसकी जो क्वालिटी है इतनी जगरदस तो जहां तक बात करूँगा इसके बैटरी की क्वालिटी की बैटरी जो है भाई बिलकुल सही चल रही है यार मैंने इसको जो है तकरीबन 2 घंटे तक यूज किया है सारे गेम्स बगरा टेस्ट किया है कहीं पर भी लाग बगरा देखने को नहीं मिला है मेरे को और बैटरी जो है मेरे खायल से तकरीबन अगर आप continue खेलते हो तो 4 घंटे का backup इसके अंदर आपको मिल ही जाएगा और दोस्तों मैंने इसके अंदर इतनी धेर सारी गेम्स आपको खिल के बता ही है आपको जो है कौन सी गेम इसके अंदर अच्छी लेगी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना तो चलो दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ जो अज देख लेते हैं किसको किसको मिलेगा शाट आउट तो आपको भी चाहिए शाट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे लाइक नीचे कर दीजे कमेंट करनी के पाद आपका नाम भी ज़रू से टाइब करते ना दोस्तों ता कि मैं आपको ही शाट आउट दे सको next वाली वीडियो में भी 10 दोंका नाम से रडर करूंगा जो भी आप अच्छे से कमेट करेंगे और इस वीडियो पर लाइक करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो ही पर होती है मिलता हूँ आप से नेक्स वाली वीडियो में और इसी तरह कुछ धमाकेदार वीडियो गेम इसके साथ तब तक के लिए बाई दोस्तो